बहुत स्वागत है आप सभी का R9 TV के इस विशेष कार्यक्रम में, जिसमें रोजाना की तरह आज भी चार बजे मैं जब्बार खान और श्वेता।
जी हाँ, मैं श्वेता भट्टाचार्य आप सभी का स्वागत करती हूँ। रोज हम पक्ष और विपक्ष एक किसी भी टॉपिक का आपके सामने रखते हैं, क्योंकि हर एक मुद्दे का जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं कैटेगरी में डिवाइड हो जाते हैं, मानसिकता क्योंकि लोगों की अलग-अलग है, तो हम कोशिश करते हैं कि पक्ष और विपक्ष दोनों पहलू आपके सामने रखा जाए,
ताकि आप उसको बेहतर तरीके से समझ सके। और मुझे लगता है कि श्वेता, आज का जो मुद्दा है दर्शक खुश होंगे, क्योंकि हैदराबाद में अपराधियों के खिलाफ में जो कार्रवाई हुई है उनके भागने हुए दौरान में, उससे खुशी है। गरचे कानून कुछ भी कहता हो या लोग सवाल उस पर कुछ भी क्यों ना उठाएं, लेकिन दर्शक ये चाहते हैं कि उसकी खुशी किस तरीके से और बढ़े जब कानून भी बेहतर और हो जाए। और श्रोता अपडेट देते हैं कि इस पूरे मामले में हैदराबाद पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एनकाउंटर पर अपनी बात रखी है। क्राइम सीन को रिक्रिएट करने गई थी दरअसल पुलिस, और इसी बीच में भागते हुए अपराधियों को पकड़ने के लिए जब पुलिस के पास कोई और रास्ता नहीं बचा तो फिर फायरिंग पुलिस ने भी जवाबी फायरिंग में सारे के सारे लोग मारे गए।
जी हाँ, कह रहे हैं पुलिस के अधिकारी कि सरेंडर करने के लिए कहा गया था उन्हें, लेकिन सरेंडर करने को तैयार नहीं थे और इसलिए मजबूरन गोली चलानी हमें पड़ी। अब शव जो है परिजनों को सौंपे जाएंगे, ये कहना है पुलिस अधिकारियों का।
और जिस तरीके से इन चारों अपराधियों की श्वेता हिम्मत तो देखिए, यानी कि मानसिकता देखिए कि इतना जघन्य अपराध करने के बावजूद वो पुलिस की गिरफ्त से भागने की कोशिश कर रहे थे, उन्हीं का हथियार छीन करके।
और ऑप्शन बचता क्या है? अगर आप इस तरह की हरकत करेंगे तो एनकाउंटर तो किया जाएगा। सेल्फ डिफेंस में भी जब हथियार लेकर आप भाग रहे हैं तो सेल्फ डिफेंस में भी पुलिस गोली चलाएगी। हालांकि दो पक्ष जरूर सामने आ रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि क्या इस तरीके से न्याय होगा, लेकिन आज दूस-, दूसरी तरफ देखिए कि पूरे देश में खुशी का माहौल है, सब खुश हैं क्योंकि शायद अपराधियों को यही सजा मिलनी थी।
जी, और अब पुलिस की प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसकी जानकारी हमने आपको दी कि क्या कुछ कहा गया, सभी को हम जवाब देंगे, हम जवाब दे रहे हैं। पुलिस का यह कहना है कानून ने अपना काम किया, क्योंकि उस वक्त यही जरूरत थी उस वक्त की। जब अपराधियों ने पुलिस के हथियार छीनकर वहां से भागने की कोशिश की तो वहां उनको पहले रोका गया, उनको सरेंडर करने के लिए कहा गया, लेकिन उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी और इस बीच में कुछ पुलिस वाले जख्मी हुए। फिर पुलिस वालों ने उनके ऊपर भी जवाबी फायरिंग की, जिसमें इस मुठभेड़ के बीच में चारों आरोपी या फिर दोषी अपने अंजाम तक पहुंचे, उस अंजाम तक जिसकी इच्छा, जिसकी ख्वाहिश देश का बच्चा बच्चा कर रहा था कि वो फांसी के जरिए या किसी भी जरिए से उन्हें मौत तक पहुंचाया जा सके।
तो तमाम तरह के पॉलिटिकल रिएक्शन भी आ रहे हैं। पहले सुनाते हैं कि किस तरह से मायावती और जया बच्चन ने कहा है कि किस तरीके से इंसाफ हुआ, जो इंसाफ हुआ वो सही हुआ।
देर आए दुरुस्त आए। देर आए, देर आए, बहुत देर आए।
पूरे उत्तर प्रदेश में आए दिन औरतों के साथ, जो महिलाओं के साथ छेड़छाड़ की घटनाएं, बलात्कार की घटनाएं ये आम हो गई है, लेकिन सरकार बिल्कुल सोई हुई है। ये बड़े दुख की बात है। मैं समझती हूँ कि यहाँ की पुलिस को, मेरी गवर्नमेंट के समय में ऐसा नहीं होता था, होता था तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाती थी और चाहे वो मेरी पार्टी के भी लोग क्यों ना हो, उनको भी मैंने जेल के हवाले किया, उनको भेजा है, मतलब कानून के हवाले करके उनके खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की गई, की गई है। इसलिए मेरा उत्तर प्रदेश के वर्तमान में बीजेपी की सरकार चल रही है, तो मेरा यहाँ पर यहाँ की जो पुलिस है उससे भी ये कहना है कि उनको हैदराबाद की पुलिस से उनको प्रेरणा लेनी चाहिए और सख्त कदम उठाना चाहिए, मैं समझती हूँ। लेकिन दुख की बात यह है, चाहे दिल्ली है तो चाहे उत्तर प्रदेश है, तो ज़्यादातर जो हमारे पुलिसकर्मी हैं, तो जो आरोपित लोग हैं तो उनको सरकारी मेहमान बनाकर उनको रखे हुए हैं। मैं समझती हूँ बड़े शर्म की बात है। दिल्ली पुलिस को अपने आप को बदलना हो, अब दिल्ली पुलिस को भी बदलना होगा और उत्तर प्रदेश की जो पुलिस है उनको भी अपने आप को बदलना।
देखिए, मैं कहूँगी कि आज सुबह का शुक्रिया, ईश्वर का शुक्रिया कि आज हमें बलात्कार की नहीं बलात्कारियों के एनकाउंटर की खबर मिली और मैं सैल्यूट करती हूँ उन पुलिस वालों को कि उन बलात्कारियों को भागने नहीं दिया। और मुझे लगता है कि मीडिया से भी रिक्वेस्ट है कि आज बच्चियों का ये खबर देख के हौसला बहुत बुलंद होगा, हम सबका हौसला बुलंद हो रहा है। मैं कहूँगी कि अब ये खबर 30 तारीख को, 2 तारीख को, 1 तारीख को, आज भी बंगाल में जिस तरह से लगातार रेप हुए हैं, 4 साल, 5 साल, 6 साल, 12 साल, तो अब मुझे लगता है ये न्यूज होनी चाहिए कि कितनी जल्दी उन रेपिस्टों को फांसी होती है और कितनी जल्दी अगर जो भागने की कोशिश करते हैं उनका एनकाउंटर होता है। मुझे लगता है अब देश की महिलाएं और बच्चियां अब बलात्कारियों की सजा देखना चाहती हैं, जिसकी आज जो पहल हुई है मुझे उसकी बहुत खुशी है।
तो जहाँ एक तरफ सियासी जमातों में जया, रंजीता और मायावती की तरफ से ये बात खुशी के तौर पर दर्शाई गई, तो वहीं पर बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो इस एनकाउंटर पर सवाल खड़े कर रहे हैं, जिसमें मेनका गांधी, रेणुका चौधरी, अनुप्रिया पटेल, रेखा शर्मा ने क्या कुछ कहा, आइए सुनते।
जो भी हुआ है बहुत भयानक हुआ है इस देश के लिए, क्योंकि आप कानून को अपने हाथ में नहीं ले सकते हैं। कानून में वैसे भी उनको फांसी मिलती, अगर आप उनसे पहले ही उनको बंदूकों से मार दोगे तो फिर फायदा क्या है अदालत के, फायदा क्या है पुलिस की, फायदा क्या है कानून के। फिर तो आप बंदूक उठाओ और जिसको भी मारना मारो।
देखिए, प्राइमा फेसी तो हम सब खुश हैं कि वो पकड़े गए और वो म-, उनको मरवा भी दिए। ऐसा नहीं कि nirbhayacase के जैसे सात साल तक इंतजार करते रहे किसी ने न्याय के लिए। मगर कानून है, कॉन्स्टिट्यूशन है, पुलिस है, मुख्यमंत्री का स-, संस्था एक है, तो ये भी देखना है कि ये सारे कानून सबके लिए लागू होते हैं।
अच्छी बात है पुलिस एक्शन में आई है, लेकिन हमें न्याय का रास्ता अपनाना चाहिए और डेथ पेनल्टी से बेहतर संदेश ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए और कुछ नहीं हो सकता। लोकतंत्र में सवाल तो उठते ही हैं, लेकिन कानून का रास्ता ही सबसे अच्छा रास्ता होता है और उसको अपनाना चाहिए और टाइम बाउंड जस्टिस देना चाहिए, ये सबसे जरूरी है। न्याय की प्रक्रिया बहुत दिन लटकनी नहीं चाहिए, उससे सिस्टम में हमारा फेथ खत्म होता है।
ये एक एनकाउंटर हुआ है और इसमें पुलिस बेस्ट जज है कि किस परिस्थिति में उन्होंने एनकाउंटर किया। एनकाउंटर हमेशा ठीक नहीं होते, लेकिन इस मामले में जिस तरह से अक्यूज थे और जैसा पुलिस कह रही है कि वो हथियार छीन के भागने की कोशिश कर रहे थे, तो ऐसे में शायद उनका ये जो फैसला था ठीक है। मांग वही थी कि उनकी डेथ पेनल्टी हो, लेकिन एक लीगल सिस्टम हम चाहते थे कि स्पीडी जस्टिस हो, स्पीडी हो और जस्टिस हो, और वो लीगल सिस्टम से ही होती है। तो हम, मैं हमेशा इसी की बात करूँगी कि प्रॉपर लीगल सिस्टम के थ्रू ही होना चाहिए। हाँ, जहाँ आम लोग खुश हैं आज की ऐसा हुआ, लेकिन फिर भी एक हमारा संविधान है, एक हमारा लीगल सिस्टम है और उसी के थ्रू होना चाहिए।
तो दो तरह की राय जब्बार, दोनों तरह की राय हमने रख दी।
जी मिली जुली,
सबसे पहले तो मैं यही कहूंगी कि खुशी तो है, क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं अंदर तक कुंठा थी। मैं भी कुछ दिनों से ऐसे कह रही थी कि ऐसा लग रहा था कि कुछ थम सा गया है कि, कि, कि बिल तो आदमी को ऐसे में लग रहा था कि वो सांस लेना भी हमारे लिए बिल्कुल कब तक, कब तक, एक के बाद एक के बाद एक केस आ रहे थे।
क्योंकि हुआ ही कुछ ऐसा था, दरिंदगी ही कुछ ऐसी थी।
तो शायद जो ये हुआ एनकाउंटर, जिस हालात में पुलिस बता रही है कि भाग रहे थे, क्या करते पुलिस वाले, तो एनकाउंटर कर दिया।
और, और अगर सवाल भी उस पर उठ रहे हैं तो अभी से उस पर सवाल उठाना मेरे ख्याल में ये बहुत उचित नहीं है, लेकिन चूंकि सवाल उठ रहे हैं तो उस पर हम लोग भी चर्चा करेंगे। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट का इंतजार करना होगा कि कितने डिस्टेंस से गोलियां चलाई गई, कहां-कहां गोलियां मारी गई, कमर के नीचे कितनी गोलियां लाई गई, कमर के ऊपर कितनी गोलियां लाई गई, जो कि एक Judicial इंक्वायरी इसकी होगी, जैसा कि आमतौर पर किसी भी पुलिस एनकाउंटर के बाद में होता है, इसमें भी होना है। लेकिन सवाल यह है कि आ, फिर ऐसे लोगों का क्या जो लोग इस एनकाउंटर को लेकर के सवाल उठाते हैं। जैसे पी चिदम्बरम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यह कहा कि इसकी जांच होनी चाहिए।
खुद भारतीय जनता पार्टी के सांसद मेनका गांधी ने कहा, जो कि मंत्री हैं, कहा कि इस, ये तरीका ठीक नहीं है, एनएचआरसी ने संज्ञान ले लिया है।
एनएचआरसी ने संज्ञान ले लिया है।
तो सवाल इस बात का है कि दोनों बातें अपनी अपनी जगह सही हैं, लेकिन संविधान और कानून के हिसाब से अगर देखा जाए, लेकिन अगर ये एनकाउंटर वाकईतन सच है, भाग रहे थे, तो फिर इसमें दो राय नहीं कि उनके पुलिस के पास में कोई ऑप्शन था ही नहीं और जो कुछ हुआ बहुत सच, सच सही हुआ।
नहीं, अब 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 यहीं पे एक महीन रेखा है जब्बार, जो समझने की कोशिश करनी होगी। एनकाउंटर अगर भाग रहे थे, अगर मगर छोड़ दीजिए, एनकाउंटर कहीं से कोई गलत नहीं बता रहा है, अंजाम यही होना था, फांसी की सजा ही मिलती और गोलियों से भूना गया। भाग रहे थे अगर तो पुलिस ने मारा, कोई गलती नहीं की। लेकिन सवाल खड़े क्या हो रहे हैं कि ये जो एनकाउंटर हुआ, अब कह रही है मायावती कि यूपी पुलिस सीख ले तो यूपी में रिक्रिएट किया जाए, ये भी कह रहे हैं कि यूपी में रिक्रिएशन हो, क्या बिहार में अब रिक्रिएट किया जाए, कासगंज में रिक्रिएट किया जाए, कितने मऊ, टोंक, ऐसे कितनी जगह पे आप इस तरह के रिक्रिएशन करेंगे, तो ये ना हल्का हो जाता है मैटर।
जी,
फिर क्या अब एनकाउंटर से इंसाफ होगा?
यानी कि कहीं ना कहीं इस पर इस पर विपक्षी दल में अगर दलों में अगर हैं बीएसपी या दूसरी पार्टियां, तो कहीं ना कहीं कानून व्यवस्था पर सवाल उठाने के लिए मायावती यूपी पुलिस को भी तेलंगाना पुलिस से सीखने की एक हिदायत दे रही है और सवाल सीधे सीधे योगी सरकार पर उठाने का उनका मंशा था कि साहब यहां पर जो जो दिशा का जो Unnao का गैंग रेप का मामला रहा है, उसके बाद जलाने का मामला आया, वो भी हैदराबाद के रेप कांड की तरीके से वो भी ब्रूटल है।
यही, यहीं पे तो
लड़की अस्पताल में जिंदगी और मौत के बीच में है। लेकिन सबसे बड़ी दुविधा ये जो सवाल उठा रहे हैं कि पुलिस की कार्यशैली, जब पुलिस के पास में एफआईआर दर्ज कराने के लिए लोग जाते हैं, पुलिस एफआईआर तक दर्ज नहीं करती है जब तक किसी असर और रसूख वाला शख्स वहां पर ना पहुंचे। लेकिन ऐसे किसी मौके पर पुलिस वाहवाही लूटने के लिए एनकाउंटर कर देती है। ये एक बुनियादी पहलू जिसको लेकर के लोग सवाल उठा रहे हैं।
सवाल इसलिए भी उठ रहा है जब्बार क्योंकि देखिए सब कह रहे हैं कि दिशा लकी रही कि उसकी आत्मा को शांति मिली। Nirbhaya के वक्त, Nirbhaya के वक्त अगर हमारी कानून व्यवस्था, हमारे न्याय प्रणाली में जो खामियां हैं उसे दुरुस्त कर दिया जाता। सात साल पहले की घटना है, अभी देखिए फाइल गृह मंत्रालय ने भेजी है राष्ट्रपति को। इतने क्या इतना साल लग गया? 2017 में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जब आदेश दे दिए गए थे, और क्यों रेप केसेस को एक तरह से ट्रीटमेंट क्यों नहीं किया जाता है? तो अगर हम Nirbhaya 2012 में जन आंदोलन कुछ इस तरीके से हुआ था और आज फिर से एक बार जन आंदोलन की तस्वीर लेता नजर आ रहे थे, और उसके बाद जब एनकाउंटर होता है तो देखिए लोग एनकाउंटर में अपनी खुशी तलाशने लगते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे सोचना जरूरी है कि अगर लोगों का कानून व्यवस्था से न्याय, कि हमें न्याय मिलेगा कोर्ट से, इससे भरोसा ही उठ जाए तो सब सोचेंगे कि काश, काश पुलिस एनकाउंटर कर दे, काश मेरे, मेरे घर के बच्ची के साथ ऐसा हुआ है तो इसमें एनकाउंटर हो जाए और आरोपियों को मार दे।
काश काश ऐसा हो जाए, लेकिन जी जी और मार दिया जाए, शांति तो मिलती है, थोड़ी देर के लिए राहत तो मिलती है, लेकिन सवाल यह है कि एक भयमुक्त समाज के लिए जहां पर महिलाओं की सुरक्षा हो, जहां पर रेप जैसे, बलात्कार जैसे या छेड़खानी जैसी घटनाएं ना घटें, उसके लिए एक पूरी व्यवस्था को फिर से नए सिरे से बनाना होगा।
तो, तो
ये अच्छी बात रही श्वेता कि आज राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा कि पॉक्सो एक्ट के तहत जो रेप केसेस है उसमें दया याचिका की, की, का, की प्रक्रिया होनी ही नहीं चाहिए, उसको खारिज कर दिया जाना चाहिए।
मैं तो कहती हूँ जब्बार, लेकिन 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 यहाँ पे पॉक्सो ही क्यों?
और बलात्कार के केसेस में जी जी
रेप को रेप की तरह ट्रीटमेंट किया जाए। पॉक्सो आया ही इसलिए क्योंकि जब नाबालिगों के साथ इस तरह की चीजें होने लगी, यौनाचार होने लगा, छोटे छोटे बच्चे, छोटे छोटे मासूम लड़कियों के साथ होने लगा, तो हमने ये धारा बना दी। लेकिन इसके पहले रेप रेप है, अगर वो एक एडल्ट के साथ होता है, एक महिला, एक छोटी बच्ची के साथ होता है, या फिर यौनाचार होता है किसी एक छोटे बच्चे के साथ, तो उसको सेम ट्रीटमेंट मिलना चाहिए। एक फास्ट ट्रैक कोर्ट की बात कही जा रही है, आज स्मृति ईरानी कह रही थी कि एक हजार तेईस कोर्ट जो है फास्ट ट्रैक बनाए जाने, ये प्रोसेस इतना लेंदी हो जाता है ना जब्बार कि लोग ऊब जाते हैं, तो लोग तलाशने लगते हैं अपनी खुशी इस तरह के एनकाउंटर में।
जी और आप सोचिए कि हम हम आजाद भारत में इकहत्तर वर्ष गुजार चुके हैं, अगर रेप जैसे मामले में जिन महिलाओं के जो कि देवी, जिन्हें हम देवी मानते हैं, घरों में माँ बहन बहू बेटी की तरह से जिंदगी गुजारती हैं, जिनकी इज्जत की हर कोई बात करता है, लेकिन सरकार इकहत्तर वर्षों में अगर रेप और बलात्कार जैसे केसेस में सख्त स्टेप नहीं उठा सकी है, फास्ट ट्रैक कोर्ट उस स्तर पर नहीं बना सकी है, केसेस की सुनवाई नहीं हो पाती है, एफआईआर जब जाता है यही परिवार, आपको Unnao का मामला याद होगा, 2018 दिसंबर का मामला है, तीन महीने तक भटकते रहा वह परिवार एफआईआर दर्ज करने के लिए, ज्यूरिडिक्शन का हवाला देकर के एक थाने से दूसरे थाने में दौड़ाता दौड़ा दौड़ाते चले गए वो लोग। जब कोर्ट के जरिए जाकर के मामले में एफआईआर दर्ज की जाती है, ये जरा देखिए, उसके बाद में लड़की को जिंदा जला दिया जाता है। और उससे भी बड़ी विडंबना ये कि इतना सब कुछ हो गया, दस केसेस इस बीच में दो हफ्ते में अगर देखा जाए तो हुए रेप और बलात्कार और जिंदा जलाने के बावजूद इसके, क्या ये लॉ एंड ऑर्डर ऐसा है? कानून पुलिस का खौफ यही लोगों पर, आरोपियों के परिवार वाले पीड़िता के परिजनों को धमका रहे हैं। हिम्मत कैसे होती है ऐसे लोगों की कि इतनी सख्ती के बावजूद, लॉ एंड ऑर्डर सख्त होने के बावजूद एक टेलीफोन करके धमकाया जाए कि जिंदा जला दिए जाओगे, मार दिए जाओगे।
यही यही विडंबना है, यही विडंबना है जब्बार। नहीं, ये विडंबना तो हमारे समाज की भी है। देखिए, एक तरफ समाज खुश हो रहा है, एक तरफ हम खुशी मना रहे हैं, हम पटाखे फोड़ रहे हैं, मिठाइयां बांट रहे हैं कि आरोपियों को यही सजा मिलनी चाहिए थी और एनकाउंटर ही हुआ लेकिन सही हुआ। तो अब Unnao में जिस तरह से लड़के के फूफा ने फोन करके रेप पीड़िता के चाचा चाची को धमकी दी, तो क्या समाज को खड़े नहीं होने जाना चाहिए कि हिम्मत कैसे हुई धमकी देने की, कैसे आप धमकी दे सकते हैं? ये तो हमारे समाज में है ना, उसके फूफा अगर इस तरह की धमकी दे रहे हैं, जमानत पर रिहा करवा रहे हैं, तो ये कौन है, ये कौन है?
बिल्कुल, और और फिर यहां पर इसकी लार्ज पिक्चर अगर देखें तो क्या हमारी सरकारें, हमारी राजनीतिक पार्टियां जो दावे करती कि साहब हम तो विकास और सोशल वर्क के लिए और समाज के लिए आते हैं, राजनीति में आते हैं, फिर ऐसी व्यवस्था कानून कानून व्यवस्था, पुलिस का खौफ, सरकार का खौफ ऐसे लोगों के दिलों में पैदा नहीं कर पाई है कि साहब अगर ऐसा करोगे तो ऐसा होगा। आज जो घटना हुई टेलीफोन करने की, टेलीफोन पर धमकी देने की बात यह समझाती है कि साहब प्रशासनिक तौर पर, कानूनी तौर पर डर नहीं रहा अपराधियों के दिलों में, आरोपियों के दिलों में, आरोपियों के रिश्तेदारों के दिलों में।
इसलिए तो मांग उठ रही है जब्बार, इसलिए बार बार ये मांग उठ रही है। ये जो हमने बाइट दिखाई, मेनका गांधी ने जो कहा, अनुप्रिया पटेल ने जो कहा, रेणुका चौधरी ने जो कहा, ये तमाम ये यही जिक्र कर रही हैं कि एक मामले में तो चलो वो भागने की कोशिश कर रहे थे, आपने एनकाउंटर कर दिया, लोग कह रहे हैं दिशा को न्याय मिल गया, लेकिन ऐसे कई दिशा का क्या जो अभी भी इंसाफ मांग रही है, और क्या गारंटी होती है कि इस एनकाउंटर के बाद बलात्कार जैसी घटनाएं थम जाएंगी? तो हमारी न्यायिक व्यवस्था में कहीं ना कहीं बदलाव की जरूरत है।
अब देखिए जी, अब देखिए 2004 से लेकर के 2019 चल रहा है, यानी कि 15 वर्षों के बीच में एक भी रेप के मामले में फांसी की सजा नहीं हो पाई है। धनंजय चैटर्जी या धनंजय करके कुछ शख्स का नाम था पश्चिम बंगाल का, जिसको फांसी हुई थी, वो भी एक माइनर के साथ में जिसने मार दिया था बलात्कार करके, उसकी फांसी के बाद से आज तक किसी की फांसी नहीं हो सकी। सात साल गुजर चुके हैं Nirbhaya कांड को, अभी तक उस पूरे मामले में सिर्फ फाइलें, दया याचिका, ये वो सारी प्रक्रिया अपनाई जा रही है। सात साल इंसाफ के लिए भटकती रही है उसकी मां अभी तक, लेकिन इंसाफ नहीं मिल सका। यह अच्छा हुआ कि आज हैदराबाद के आरोपियों को पुलिस ने, भले ही पुलिस ने उन्हें गोली मार दी हो, भले ही सेल्फ डिफेंस में गोली मारी हो, सवाल ठीक है, अपनी जगह है, कानूनी प्रक्रिया अपनाई जानी चाहिए, इसकी जांच होनी चाहिए। कोई भी एनकाउंटर होता श्रोता तो उसकी जांच होती है, किसी भी एनकाउंटर के बाद में उसकी मजिस्ट्रियल जांच होती है, एक प्रक्रिया है पूरी। लेकिन इस पूरे मामले में चूंकि हमको उस उन बिंदुओं पर भी एक ध्यान रखना चाहिए कि आखिर क्या वो बिंदु हैं जिसकी बुनियाद पर लोग सवाल उठा रहे हैं। जैसे लोग ये कह रहे हैं कि अगर ऐसे ही, मेनका गांधी ने जैसे कहा कि साहब अगर ऐसे ही एनकाउंटर कर दिया जाएगा तो फिर समाज में व्यवस्था न्यायिक क्या होगी, कानून कैसे बनेगा, फांसी की सजा।
बिल्कुल बिल्कुल, ये ये सवाल बनता है।
तो कहने का मतलब यह है कि फांसी का सजा का प्रावधान हो जाए और उसके बाद में चाहे वो पॉक्सो एक्ट के तहत हो या फिर बालिग के साथ में हो, उसके बाद में छह महीने के भीतर भीतर या तीन महीने के भीतर भीतर, किसी केस में तीन महीने से ज्यादा इन्वेस्टिगेशन का टाइम क्यों लगता है?
तो ये बदलाव की जरूरत है।
ओपन एंड शट केसेस होते हैं जी।
अब देखिए, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो बात कह रहे हैं, उपराष्ट्रपति पहले ही कह चुके हैं कि क्या दया याचिका ऐसे केसेस में होनी चाहिए, जघन्य अपराध है और इसमें मान लिया गया है कि फांसी की सजा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी दे दी गई है, फिर भी एक अपील बची हुई है। तो ये शायद कार्रवाई, ये न्यायिक व्यवस्था में सुधार अगर हमारे माननीय कर चुके होते। अब अब देखिए क्या होने लगता है। स्मृति ईरानी कह रही हैं कि राजनीति ना करें, बलात्कार जैसी घटना पर राजनीति ना हो, तो हम भी यही चाह रहे हैं, राजनीति ना हो, पार्टी लाइन से ऊपर उठे, आप न्याय व्यवस्था को इतना सुदृढ़ बना दे कि लोगों को एनकाउंटर में खुशी ना मिले, वो कहे कि इसको पहुंचाओ, हमें न्याय मिलेगा, सरेआम इसे फांसी दो।
और जाहिर तौर पर न्यायिक व्यवस्था और हमारा पार्लियामेंट्री सिस्टम, हमारे राजनेता इन दोनों चीजों पर बुनियाद, ये दोनों चीजें बुनियाद हैं देश के अच्छे बुरे होने की। हमारे राजनेताओं में उठा करके अगर देख लिया जाए, विधानसभाओं से लेकर के पार्लियामेंट के अंदर एक लंबी फहरिस्त है, भारी परसेंटेज है ऐसे लोगों की जिनके ऊपर बलात्कार के केसेस चल रहे हैं, जिनके ऊपर क्रिमिनल हीनियस क्राइम के केसेस चल रहे हैं। ऐसे लोगों को पार्टियां टिकट देती हैं, संसद में बैठते हैं।
और फिर भी वो सदन में बैठे हैं,
वो शख्स जो खुद रेप करता हो, वो शख्स बैठ करके कानून बनाएगा, वो शख्स महिलाओं की सुरक्षा व्यवस्था के लिए जिम्मेदार होगा।
कैसे बनाएगा, कैसे उम्मीद करे? तो यहाँ, यहाँ ये समझना होगा कि अगर एनकाउंटर पुलिस कर देती है और हम इससे संतुष्ट हो जाते हैं कि इंसाफ मिल गया, तो यहाँ ये संतुष्टि की नहीं, क्षणिक भर की ये संतुष्टि है कि आरोपी मरा, क्योंकि आरोपी को सजाए मौत शायद होनी ही थी और वो हुआ। लेकिन फिर समझना होगा कि कल फिर कोई दिशा, कल फिर कोई Nirbhaya होगी, तो उस वक्त क्या होगा?
और इसका, इसकी ताजा मिसाल आप देखिए, हैदराबाद के बाद में उत्तर प्रदेश के Unnao में जिंदा जला दिया गया, अलग-अलग जगहों पर कासगंज हुआ, बक्सर हुआ, अब आगरा हुआ, बहुत सारे ऐसी जगहों पर।
अगर कासगंज हुआ, बक्सर हुआ, ये पश्चिम बंगाल में हुआ, मालदा में हुआ, मऊ में हुआ, टोंक में हुआ, मैं तो यही गिना रही हूं जब्बार।
सवाल यह है कि परमानेंट सॉल्यूशन इसका निकालना बहुत जरूरी है और उस परमानेंट सॉल्यूशन के लिए न्यायिक व्यवस्था ऐसी हो, फास्ट ट्रैक कोर्ट के साथ साथ में एक टाइम बाउंड न्यायिक मिले, क्योंकि कहते हैं कि लेट से मिला हुआ इंसाफ वो इंसाफ नहीं होता। और उससे पहले जी, और उससे पहले हमारे राजनेताओं में या पॉलिटिकल सिस्टम में या फिर इलेक्टोरल सिस्टम में वो उस, उस सुधार की जरूरत है जिसके बाद में कोई अपराधी संसद तक पहुंच ना सके।
Justice delayed is justice denied.
आप देखिए कितने सारे ऐसे राजनेता हैं जिनके ऊपर बलात्कार के केसेस हैं, कई सारे तो जेल में बंद हैं। कितने सारे ऐसे असर रसूख वाले हैं, उनके केसेस में पुलिस प्रशासन हर कोई अस्पताल में किसी को पहुंचा दिया जाता है, साहब वहां आराम से रहता है। आ, जो पीड़िता है कई बार उसको जेल में रहना पड़ता है कि साहब इसने तो एक्सटॉर्शन का केस हमारे ऊपर लगाया, गलत तरीके से वसूली का काम हमारे साथ में कर रही थी। जैसे इसी जगह उत्तर प्रदेश की घटना है।
लेकिन आ, आ, सवाल तो ये भी उठता है जब्बार कि ये जो आ, टिकट देती हैं पार्टियां और ये चुनकर पहुंच जाते हैं संसद में, और ऐसे इस बार भी पहुंचे हैं, तो इसे चुनता कौन है? जनता। इसे तो जनता चुनती है।
जाहिर तौर पर, जाहिर तौर पर
तो एक बात बताइए, अगर मेरे इलाके में एक सांसद खड़ा है, किसान, मैं आ, आ, जा रहा हूं चुनाव लड़ने के लिए, एक प्रत्याशी है और वो क्रिमिनल बैकग्राउंड का है, तो कोई ऐसी व्यवस्था हो कि सारी जनता नकार दे, आप पार्टी टिकट दे, देगी ही नहीं।
जी अभी जी अच्छा, अभी आप सोचिए कि लोग <coughs> देही गांव के इलाकों में ऐसा है कि एक मजबूत किसी लीडर या शख्स के साथ में जुड़ करके रोकना चाहना चाहते हैं, क्योंकि हमारी व्यवस्था ऐसी है, थाने में एफआईआर नहीं होगी, झगड़ा हो जाएगा तो हमारा कोई पक्ष लेने वाला नहीं रहेगा, सामने वाला लीडर क्रिमिनल हो या कोई भी, उसके साथ लोग जुड़ करके रहना चाहते हैं। अभी कोर्ट का यह था, चुनाव आयोग का, कि आप अपने यहाँ के मीडिया में, क्षेत्रीय अखबारों में इस बात का जिक्र करेंगे कि आपके ऊपर कितने कितने आपराधिक मामले दर्ज हैं, कोई पालन नहीं हुआ, ताकि लोग जान सके, लोगों तक ये जानकारी नहीं पहुंचती है। इसलिए सबसे पहले जिम्मेदारी के ऊपर से व्यवस्था को ठीक किया जाए।
लोगों को अपने लॉ के बारे में जानकारी नहीं होती, पुलिस के, पुलिस से इसीलिए डरते हैं कि पता नहीं किस धारा में बंद कर दे।
जी लोग जी
अरे आपको जानकारी होगी तो आप पुलिस के पास जाएंगे और बोलेंगे कैसे एफआईआर फाइल नहीं कर सकते, ये हमारा राइट है, लेकिन हमें जानकारी नहीं है।
और, और चूंकि चूंकि वक्त समय सीमा इजाजत इस बात की नहीं देती, इसलिए हम इतना ही कहेंगे कि जो कुछ हैदराबाद के अंदर श्रोता हुआ इस एनकाउंटर पर सवाल ठीक है, जो लोग उठाना चाहते हैं उठाएं, हो सकता है इस, ये एनकाउंटर वाकईतन बिल्कुल ठीक हो, सही हो, हो सकता है कि ये फेक भी हो, पुलिस वाहवाही के लिए करी, वो चीजें तो साफ हो जाएंगी, मगर इस क्षणिक खुशी से ज्यादा बड़ी जरूरत यह है कि व्यवस्थाएं दुरुस्त की जाएं ताकि हर बलात्कारी को फांसी की सजा जल्दी मिल सके।
बिल्कुल यही यही सोच होनी चाहिए कि जो ये सजा मिली है, जो गोलियां चली हैं और मरे हैं अपराधी, ये जरूर सजाए मौत मिले, लेकिन कानून के तहत अगर मिले तो ज्यादा बेहतर।
तो ज्यादा बेहतर। इसी के साथ चर्चा पर यहीं पर विराम लगाते हैं। आप ख्याल रखिए अपना, अपने परिवार वालों का, सतर्क रहिए और कानून को बेहतर तरीके से अपना काम करने के लिए सहयोग भी दीजिए। आप भी अपनी जिम्मेदारी निभाइए।
नमस्कार।
नमस्कार।
तेलंगाना पुलिस, तेलंगाना मीडिया।